भारत और वेस्टइंडीज के बीच पांच टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज का पहला मुकाबला वेस्टइंडीज ने अपने नाम कर लिया. पहले ही भारत को बैकफुट पर धकेल दिया है. पहले टी ट्वेंटी में वेस्टइंडीज ने चार रनों से जीत दर्ज कर सीरीज में एक शून्य की बढ़त हासिल कर ली है. टेस्ट और वनडे सीरीज के बाद टी ट्वेंटी में वेस्टइंडीज की रणनीति कुछ अलग नजर आई. मुश्किल पिच पर टॉस जीतकर वेस्टइंडीज ने पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया. वेस्टइंडीज के कप्तान रोवमैन पॉवेल ने मैच में सबसे ज्यादा अड़तालीस रनों की पारी खेली और टीम का टोटल एक सौ उनचास तक पहुंच गया. जवाब में भारत की शुरुआत बेहद कमजोर रही. सलामी बल्लेबाजी करने आए शुभमन गिल और ईशान किशन सस्ते में पवेलियन लौट गए. इसके बाद सूर्यकुमार यादव और डेब्यू कर रहे तिलक वर्मा ने अच्छी बल्लेबाजी की, लेकिन टीम की झोली जीत नहीं डाल पाए. अब सभी भारतीय फैंस की उम्मीदें बचे हुए चार टी ट्वेंटी मैचों पर हैं, लेकिन ये मैच भी भारत के लिए आसान नहीं होंगे. वेस्टइंडीज के कप्तान रोवमैन पॉवेल ने इस सीरीज में टीम की सफलता के मंत्र का खुलासा किया है. एक इंटरव्यू में बात करते हुए रोवमैन पॉवेल ने पहले टी ट्वेंटी में जीत का मंत्र और आने वाले मैचों के लिए रणनीति पर बात की. पॉवेल का कहना है कि इस सीरीज में दो बातें अहम हैं. पहली ये कि हमारे मध्यक्रम के बल्लेबाज पिच पर कितना समय बिताते हैं और दूसरा ये कि भारतीय स्पिनरों का सामना किस तरीके से करते हैं. पॉवेल ने कहा कि हमने पहले टी ट्वेंटी मैच में पावर प्ले का इस्तेमाल अच्छे से किया. हम जानते थे कि यहां नई गेंद से रन बनाना आसान होगा, बाद में पिच धीमी हो जाएगी और रन गति पर असर पड़ेगा. वेस्टइंडीज के कप्तान ने कहा कि भारतीय टीम तीन स्पिनर्स के साथ उतरी थी, वहीं हमारे पास केवल एक ही स्पिनर था, लेकिन हमने अपनी स्किल पर भरोसा जताया और हम मैच जीत गए. आगे आने वाले मैच में हमें भारतीय स्पिनर्स का मुकाबला करना होगा, जो हमारे लिए जीत का मंत्र होगा. वहीं दूसरी तरफ पहले टी ट्वेंटी को देखते हुए भारत को अपनी कमियों पर काम करने की जरूरत है. गेंदबाजी में भारतीय बॉलर्स के पास अनुभव नहीं है, वहीं बल्लेबाजी में भी भारतीय टीम पहले मैच में संघर्ष करती हुई नजर आई. ऐसे में कप्तान hardik pandya के लिए अगले चार मैच आसान नहीं होने वाले हैं. बहरहाल रोवमैन पॉवेल की इस बात पर आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए. इसके अलावा अगर अभी तक आपने न्यूज नेशन को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब भी कर दीजिए.